हेलो दोस्तों, आपके अपने YouTube चैनल जीपी स्टडी में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में आप सभी को जानकारी बताने वाला है कि लॉकडाउन है वो 17 मई तक बढ़ चुका है, तो अब बोर्ड का जो एग्ज़ाम है वो कब होने वाला है। यानी कि आप सभी को पता है 7 और 8 मई को rajasthan board ने जिस तरह से अनाउंसमेंट की थी कि rajasthan board के जो एग्ज़ाम है वो 7 और 8 मई को प्रारंभ कर दिए जाएंगे, यानी कि 7 और 8 मई को प्रारंभ कर दिए जाने वाले थे और बोर्ड के एग्ज़ाम मई के अंदर होने वाले थे। तो अब आपको क्या आपके बोर्ड के जो एग्ज़ाम है 10th और 12th बोर्ड के जितने भी एग्ज़ाम है क्या उनको कराया जाएगा मई के अंदर, या फिर 10th को पास कर दिया गया या नहीं किया गया है, या फिर 12th के ही एग्जाम होंगे। ये सभी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है, तो इस वीडियो को मिस नहीं करना है, अंत तक जरूर देखना है जिससे आपको पूरी जानकारी मिल सके। साथ ही आपको जानकारी बता दूं, अगर इस चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, जिससे आपको सटीक और सही जानकारी आप तक पहुँच सके। सबसे पहली जानकारी, बोर्ड के एग्जाम मई के अंदर होंगे या नहीं होंगे, हमारे सभी स्टूडेंट को आपको सभी को पता है, उनके एग्जाम को लेकर ये सूचना हुई जारी की गई थी कि 7 और 8 मई को जैसे ही लॉकडाउन समाप्त होता है 3 मई को, उसके बाद उनके एग्जाम है वो 7 और 8 मई को बोर्ड के एग्जाम होने वाले थे, चाहे वो 10th बोर्ड का हो या 12th बोर्ड का हो। तो अब क्या मई के अंदर यानी कि 17 मई तक लॉकडाउन बढ़ चुका है, आप सभी को पता है कि अब 17 मई तक लॉकडाउन बढ़ चुका है। तब विद्यार्थी जितने भी बोर्ड के विद्यार्थी है उनके अंदर एक सवाल उठ रहा है, क्या हमारे एग्जाम है वो 17 मई के बाद मई के अंदर होंगे या नहीं होंगे। तो आपको ये जानकारी बता दूँ, अब लॉकडाउन बढ़ चुका है। लॉकडाउन किन कारण से बढ़ा है तो आपको बता दूँ कि जो लॉकडाउन है वो कोविड नाइन्टीन के जो पेशेंट है उनकी संख्या बढ़ती जा रही है भारत के अंदर। अब इलाज ज़्यादा नहीं मिलने के कारण या फिर पस-, जो हॉस्पिटल की जो, अ, फैसिलिटियाँ हैं वो कम हो रही है, लोगों की संख्या बढ़ रही है, जिनके कारण अब एग्ज़ाम कराना संभव नहीं था, तो अब लॉकडाउन बढ़ चुका है। अब आपके एग्ज़ाम मई के अंदर होंगे या नहीं होंगे, जो हम आप, जो टॉपिक है उसके ऊपर आते हैं कि आपके एग्ज़ाम मई के अंदर होंगे या नहीं होंगे। तो आपको बता दूँ 17 मई तक तो कोई एग्ज़ाम नहीं होगा, ये फाइनल है। आप सभी को बता दूँ तो मई के अंदर 17 मई को फाइनल नहीं होगा। तो आपको बता दूं आपके एग्जाम कब होंगे, तो आपके जो एग्जाम है मई के अंदर होना संभव नहीं है, आपको जानकारी में बता दूं। अब मई के अंदर संभव होना क्यों जरूरी नहीं है, तो जब भी एग्जाम होंगे उससे 10 दिन पहले ही आपके जो एग्जाम के लिए जो कहना मतलब जो एग्जाम के लिए 10 दिन पहले ही आपको बताया जाएगा कि आपका नोटिस जारी होगा कि आपके जो एग्जाम है वो कब होने वाले हैं। तो अब आपके एग्जाम कम होंगे तो आपको बता दूं मई के अंदर तो संभव नहीं है, पर मई के बाद जब भी आपके, जब भी आपका जो भी है लॉकडाउन समाप्त होता है उसके बाद आपके जब 17 मई के बाद आपका जो भी एग्जाम होगा उसकी डिटेल आपको बता दी जाएगी। अब आपको बहुत सारे स्टूडेंट ये कह रहे हैं सर एग्जाम हमारे 10th बोर्ड को पास कर दिया गया है, फिर 12th बोर्ड को पास कर दिया गया है। तो आपको बता दूँ rajasthan board के अंदर किसी को भी पास नहीं किया गया है। आपको बता दूं, rajasthan board में किसी ने किसी को भी 10th हो या 12th हो किसी को भी पास करने का कोई भी घोषणा नहीं की है। गोविंद सिंह डोटासरा ने एक जानकारी दी थी, हम 10th और 12th बोर्ड के जितने भी स्टूडेंट हैं उनको पास करना सीधे ही पास नहीं करेंगे, उनके एग्जाम कराएंगे। आपने वो वीडियो नहीं देखा है, उनका भाषण नहीं देखा या फिर उसका उन्होंने जो ट्वीट किया था वो नहीं देखा है, तो आप ट्विटर के माध्यम से देख सकते हो। साथ ही डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दे दी है कि 10th और 12th बोर्ड को क्यों पास नहीं किया जा रहा है राजस्थान के अंदर, उसकी मैंने जानकारी बता दी है। तो आप डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगी, वहां पर जाकर आप देख सकते हो, पूरी जानकारी आपको लिखित रूप में आपको देखने को मिल सकती है। साथ ही अधिक जानकारी के लिए हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं और और जानकारी के लिए आप नीचे कमेंट भी कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।